हालो फ्रेंट्स वल्कम टू माई चैनल जीवो जीवन आप सभी का मेरे चैनल जीवो जीवन पर हार देख स्वागत है पुर्शों के बाय पैर पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है और यदि गिर भी जाए तो इसके अशुप प्रभावों से बचने के लिए आप किन उपायों को कर सकते हैं जी हां आज का वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब करने और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें दोस्तों पौराडिक शास्त्रों एवं धार्मिक ग्रंथों में कई ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिसके द्वारा हम अपने भविश में होने वाली शुब और शुब घटनाओं के बारे में पहले से ही जान सकते हैं परशुपक्षी और कई जीवजन्तु अपने कुछ क्रिया कलापों द्वारा भविश में होने वाली शु दोस्तों आज का यह वीडियो मैं वीवर्स की खास दिमान पर बना रही हूँ जैसा कि शकुन सास्तर के अनुसार महिला और पुर्षों के शरीर पर छिपकली गिरने का अलग-अलग मतलब बतलाये गया है जैसा कि पुर्षों के शरीर के दाएं भाग और इस्त्रियू के शरी गिरना अशुब माना गया है आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पुर्षों के पैर पर छिपकली के गिरने का मतलब बतलाऊंगी जिसमें की घुटने जांग और पैरों के तल्वे पर छिपकली के गिरने का अलग वीडियो में मतलब बतलाये गया है तो आई जानते है कि यदि किसी पुरुष के पैर पर छिपकली गिरती है तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों शकुन सास्त के नुसार यदि किसी पुरुष के बाएं पैर पर छिपकली गिरती है तो यह अच्छा नहीं माना जाता ऐसा माना जाता है कि निकर बिविश में आपको किसी निकिसी किसी प्रकार की हान अथ्वा घाटे का सामना करना पड़ सकता है इसके अलावा आपको कोई न कोई बिमारी परशान करने वाली है दोस्तों यदि किसी पुरुष के बाएं पैर पर छिपकली गिरती है तो ऐसे पुरुषों को घर में जगड़ा या जहंजट का भी सामना करना पड़ सकता है कुल मिलाक के पुर्शों के बाएं पैर पर छिपकली का घिरना शुव नहीं माणा जाता है दोस्तों आई जानते हैं कि छिपकली के गिरने के अशुप प्रभाव से बचने के लिए आप किन उपायों को कर सकते हैं दोस्तों धोस्तों, यदि कभी भी चिपकली आपके किसी भी यंग पर गिरती है तो सरप्रतम आप वस्त्रों को अवश्य बदलें, इसके बाद आप रिश्णान कर लें और हो सके तो आप भगवान शीव का दर्शन अवश्य करें, हो सके तो आप अपने इस्ट देव का ध्यान करते दोस्तों आप उचित दान दक्षणा भी कर सकते हैं दोस्तों आई जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है विज्ञान के अनुसार मनुश के अंगों पर चिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतरगत माना गिया है और यह जब किसी के शरीर पर गिरती है तो अपने शरीर से चिपचिपा परदार्थ छोड़ती है जो कि मनुश के आँख नाक और मुँ में जाने पर वेक्ति को किसी प्रकार का नुकसान पहुचा सकती है तो हो सके तो छिपकली से दूर रहने का प्रयास अवश्य करना चाहिए कारण कुछ भी हो सभी की अपनी अलग-अलग मानेताएं मानी गई है विज्ञान की माने तो मनुश के अंगों पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतरगत माना गया है परंतिदी शास्त्रों की माने तो छिपकली के क्रिया कलाब कई गूर रह से छिपाए हुए हैं जो मनुश को भविष में होने वाली शुब और शुब घटनाओं से अवगत कराते रहते हैं दोस्तों आशा करते हूँ कि आज की दीगई जानकारियां आपको बहुत अच्छी लगी होंगी अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें धन्यवाद